एक बार एक माँ का बच्चा शाम होने तक घर लौट कर नहीं आता है। माँ बहुत परेशान हो जाती है कि मेरा जो बच्चा शाम के 4 बजे घर को होता है वो आज 8 बजे तक घर नहीं आया है। ना ही उसका फ़ोन लग रहा है और ना ही उसकी कोई खबर है। ऐसा उसने पहले कभी नहीं किया है। आखिर उसका बच्चा कहाँ चला गया? कहीं कोई गलत संगत में तो नहीं है? क्या कहीं उसे कुछ हो तो नहीं गया? हे भगवान, मेरा बच्चा सही तो है? हे भगवान, मेरा एक ही बच्चा है। वो माँ बहुत परेशान हो जाती है। उस माँ को अब समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। तभी घर की घंटी बजती है। माँ डर जाती है कि कहीं कोई बुरी खबर तो नहीं, उसका बच्चा नहीं है। वो बहुत डर जाती है और जब वो डरते हुए कांपते हुए दरवाज़ा खोलती है तो सामने उसका बेटा खड़ा होता है। माँ के चेहरे पे बहुत सुकून आता है। वो अपने बच्चे से पूछती है, कहाँ था तू सारा दिन? तो बच्चा कहता है, माँ मैं तो दोस्तों के साथ खेलने चला गया था उसके घर, क्योंकि फ़ोन की बैटरी डाउन थी, आपको फ़ोन भी नहीं कर पाया और मेरे दोस्त के पास मेरे फ़ोन जैसा चार्जर भी नहीं था, नहीं तो मैं आपको फ़ोन करके बता देता, और ना ही मुझे आपका नंबर याद है। इस कहानी में मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि इंसान का दिमाग हमेशा नेगेटिविटी की तरफ ही सोचता है। बात भले कुछ ना थी, पर एक माँ के नज़रिए से बहुत बड़ी बात थी। दूसरा, हमें अपने बच्चों को टेक्नोलॉजी में इतना भी नहीं डाल देना चाहिए कि वो अपने घर का एक नंबर तक भी याद ना रख सकें।